कानून अपने हाथ में मत लो वरना कार्रवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर से रक्षा मंत्रालय को लपेटा। नमस्कार दोस्तों, वन रैंक वन पेंशन नीति के तहत पेंशन भुगतान का मामला में सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर से क्लैरिफाई कर दिया है कि पेंशन के बकाया को किस्तों में देने के नोटिफिकेशन को मोदी सरकार को वापस लेना होगा। सीजेआई डीवाईसी चंद्रचूड़ ने कहा कि सुनिश्चित करें कि रक्षा मंत्रालय कानून को अपने हाथ में लेने का प्रयास ना करें। 20 जनवरी के नोटिफिकेशन को वापस लिया जाए। उनको इस तरह स्वतः संज्ञान लेकर नोटिफिकेशन जारी नहीं करना चाहिए था। इसे वापस लें, नहीं तो सचिव को पेश होने को कहेंगे। पहले नोटिफिकेशन को वापस लें, तभी केंद्र की पेंशन बकाया देने के लिए और समय देने की अर्जी पर सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल से अगले सोमवार तक पेंशन बकाया के भुगतान को लेकर एक नोट मांगा है। इसमें बताया जाए कि कितना भुगतान बकाया है, इसमें कितनी टाइमलाइंस में चुकाया जाएगा। साथ ये बताएँ कि जो बुजुर्ग है या फिर जो विधवाएँ हैं उन पेंशन धारक को कैसे प्राथमिकता के तहत इसे चुकाया जाएगा। इस मामले में 20 मार्च को अगली सुनवाई होगी। दरअसल सुनवाई के दौरान केंद्र की ओर से अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमणी ने कहा कि उन्होंने एक अर्जी दाखिल की है। पेंशन बकाया भुगतान के लिए मंत्रालय को कुछ और समय चाहिए। इकतीस मार्च तक पहली किस्त चुका दी जाएगी। सताईस जनवरी 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने रक्षा मंत्रालय को कड़ी फटकार लगाई थी। कोर्ट ने कहा था कि orop को लेकर सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का पालन करना होगा। रक्षा मंत्रालय ने पेंशन मामलों के सचिव से व्यक्तिगत हलफनामा मांगकर पूछा है। अदालती आदेश के बावजूद पेंशन किस्तों में देने का फैसला क्यों लिया गया? सुप्रीम कोर्ट ने चेतावनी दी कि हम अवमानना नोटिस जारी कर देंगे। सुनवाई के दौरान सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने दो टूक कहा कि अदालती प्रक्रिया की शुचिता बनी रहनी चाहिए। ये युद्ध नहीं बल्कि कानून के शासन की बात है। अपना घर व्यवस्थित करें। रक्षा सचिव अपना 20 जनवरी का नोटिफिकेशन वापस ले, अगर नहीं लिया तो हम रक्षा मंत्रालय को अवमानना नोटिस जारी करेंगे। वहीं सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ताओं की ओर से हुजैफा अहमदी ने कहा कि लगभग चार लाख पेंशन धारकों की मृत्यु हो चुकी है। दरअसल 20 जनवरी को रक्षा सचिव ने एक नोटिफिकेशन जारी कर कहा कि orop के तहत पेंशन को चार किस्तों में जारी करेंगे। इससे पहले 9 जनवरी 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र में कहा, केंद्र को कहा था कि 15 मार्च तक सभी को भुगतान किया जाए और इस दौरान एजी आर वेंकटरमणी ने कहा कि मैं व्यक्तिगत रूप से इस मामले की निगरानी कर रहा हूं और इसे जल्द ही भुगतान किया जाएगा। 25 लाख पेंशन भोगी हैं। लिस्ट अंतिम स्क्रीनिंग के लिए मंत्रालय के पास गई है और रक्षा मंत्रालय की फाइनेंस शाखा के पास है। इसके बावजूद भी orop टू को लेकर यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया और किस्तों में भुगतान करना गवर्नमेंट ने स्टार्ट कर दिया, जिस पर अब कानून की अवमानना का केस बनता है और सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को साफ तौर पर क्लैरिफाई कर दिया है कि कानून अपने हाथों में मत ले, वरना तो यहाँ पर मुख्य सचिव को पेश होना पड़ेगा अदालत में और आगे की जो अवमानना प्रक्रिया है वो की जाएगी। दरअसल orop का भुगतान सशस्त्र बलों के उन कर्मियों को किया जाता है जो समान सेवा अवधि के साथ समान रैंक पर सेवानिवृत्त होते हैं, भले ही उनकी सेवानिवृत्ति की तारीख कुछ भी हो। जुलाई 2022 में भारतीय सेना में लागू वन रैंक वन पेंशन को लेकर याचिका पुनर्याचिका उसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया था। पूर्व सैनिकों की संस्था इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर पुनर्विचार की मांग की थी, जिसको ठुकरा दिया गया था कोर्ट के द्वारा। Justice D Y C Chandrachud, justice Suryakant, justice Vikram Nath की बेंच ने पुनर्विचार याचिका खारिज की थी। 16 मार्च 2022 को सशस्त्र बलों में वन रैंक वन पेंशन मामले में केंद्र को बड़ी राहत मिली थी। सुप्रीम कोर्ट ने रक्षा बलों में वन रैंक वन पेंशन योजना शुरू करने के तरीकों को बरकरार रखा था। फैसले में कहा गया था कि हमें orop के अपनाए गए सिद्धांत में कोई संवैधानिक संवैधानिक खामी नहीं दिखी, कोई विधायी जनादेश नहीं है कि समान रैंक और समान वाले जितने भी पेंशन भोगी हैं उनको समान पेंशन दी जाए। सरकार ने एक व्यक्तिगत नीतिगत फैसला लिया है जो कि उनकी शक्तियों के दायरे में है। एक जुलाई 2019 से पेंशन फिर से तय की जाएगी और पाँच साल बाद रिवीजन मतलब संशोधन किया जाएगा। तीन माह के अंदर बकाया का भुगतान करना होगा। चेतावनी के बावजूद भी भारत सरकार ने अपनी मनमानी की और यहाँ पर किस्तों में जारी करने का नोटिफिकेशन दिया, जिसके बाद फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंचे एक सर्विसमैन और अब एक बार फिर से केंद्र को फटकार लगाते हुए जवाबी हल्फनामा दायर करने को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा और अपना नोटिफिकेशन वापस लेने को कहा है। घबराइए मत एक्स सर्विसमैन, सुप्रीम कोर्ट आप सभी के साथ है और जल्द ही हमें न्याय मिलेगा। जो भी इसके रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आता है भारत सरकार की तरफ से, रक्षामंत्रालय की तरफ से जो भी जवाब आता है, जो भी नेक्स्ट कार्यवाही होती है, हम आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत अवगत कराते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।